नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज Ashima Mahajan Hindi learning channel पर लेकर आई है रामनवमी पर मंच संचालन हिंदी स्क्रिप्ट कार्यक्रम विवरण के साथ। आज इस वीडियो में आपको हिंदी में anchoringscript मिलेगी, वो भी कार्यक्रम विवरण के साथ। आज मेरे चैनल पर नाइन के सब्सक्राइबर पूरे हुए हैं और ये 600 वीडियो है जो अपलोड होने जा रही है रामनवमी पर। तो आप सबका सहयोग था जिस वजह से आज हम नाइन के सब्सक्राइबर पूरे कर पाए हैं और भगवान राम जी की असीम कृपा थी जिस वजह से आज हम अपने चैनल पर नाइन के सब्सक्राइबर पूरे कर पाए हैं और जल्द ही बीस के सब्सक्राइबर भी पूरे करने की उम्मीद रखते हैं। भगवान राम तो हम सबके लिए हमेशा ही प्रेरणा के स्रोत रहे हैं, क्योंकि हमारे जीवन में कोई ऐसी विपदा नहीं जिससे भगवान श्री राम स्वयं न गुजरे हों। उन्हीं से प्रेरणा लेकर हमें भी अपनी ज़िंदगी में हर बाधा को लांघते हुए अपने लक्ष्य तक पहुंचना चाहिए। तो आइए आज की anchoringscript शुरू करने से पहले कार्यक्रम विवरण देख लेते हैं, इसमें क्या-क्या है। शुरुआत करेंगे श्लोक के साथ, उसके बाद गायत्री मंत्र, फिर प्रार्थना, फिर सुविचार, फिर राष्ट्र प्रतिज्ञा, फिर राम राज्य से संबंधित कुछ तथ्य होंगे, समाचार, राम भजन या कोई भी गतिविधि आप अपने स्कूल के अकॉर्डिंग जो भी आपने डिसाइड की हो, क्विज प्रतियोगिता, राष्ट्रीय गान एवं समाप्ति। सबसे पहले श्लोक से शुरुआत करेंगे हम। चरितम रघुनाथस्य शतकोटि प्रविस्तरम एकैकम अक्षरम पुंसाम महापातक नाशनम। अर्थात श्री रघुनाथ जी का चरित्र सौ अंश विस्तार का है, उनका हर अक्षर महान लोगों का नाश करने वाला है। उसके बाद हम यहाँ से अपनी anchoringscript स्टार्ट करेंगे। सुप्रभात। रामनवमी के पावन अवसर पर मैं अदिति, कक्षा आठवीं की छात्रा, अपने सदन की तरफ से आज की प्रार्थना सभा का मंच संचालन करने जा रही हूँ। आज की प्रार्थना सभा का विषय है रामनवमी। रामनवमी हिंदुओं का एक प्रसिद्ध त्योहार है जो कि भगवान विष्णु के अवतार मर्यादा पुरुषोत्तम राम जी के जन्म की स्मृति में मनाया जाता है। राजा दशरथ की तीन रानियां थी, कौशल्या, सुमित्रा और कैकेयी। तीनों रानियां बहुत लंबे समय तक एक बच्चे को जन्म ना दे सकी। ये सारा बताना इसलिए ज़रूरी था क्योंकि जब क्विज प्रतियोगिता में बच्चों से प्रश्न पूछे जाएंगे तो शुरू की स्टोरी से लेकर लास्ट तक आपकी एंकरिंग में क्या हुआ या लास्ट तक मंच संचालन में क्या हुआ, बच्चे ध्यान से सुनते रहें। उसी के आधार पर आप अपने स्कूल में क्विज प्रतियोगिता आयोजित कर सकते हैं। तीनों रानियां बहुत लंबे समय तक एक बच्चे को जन्म ना दे सकी। तब राजा दशरथ ने एक पवित्र अनुष्ठान किया जिसे दशाश्वमेध यज्ञ के नाम से जाना जाता है, जिसकी समाप्ति के बाद ऋषियों ने राजा दशरथ को कटोरी में खीर दी तथा अपनी पत्नियों को खिलाने के लिए कहा।
तब राजा दशरथ की प्रथम पत्नी कौशल्या ने खीर खाकर राम जी को जन्म दिया। दूसरी पत्नी, द्वितीय पत्नी सुमित्रा ने लक्ष्मण को और कैकई ने भरत तथा शत्रुघ्न को। इस महत्वपूर्ण दिन की शुरुआत क्यों ना गायत्री मंत्र के साथ की जाए। गायत्री मंत्र से बुद्धि का सामर्थ्य बढ़ता है। यजुर्वेद के 36वें अध्याय का तीसरा मंत्र है ये। विश्व प्रसिद्ध इस मंत्र का उच्चारण करने के लिए आइए हम सब हाथ जोड़ें और आंखें बंद करके अच्छी भावना से इस मंत्र का जाप करें। तो आप इसके बाद गायत्री मंत्र का उच्चारण कर सकते हैं। भगवान हमारा असली भला जानते हैं, इसलिए वे हमारी उन्हीं प्रार्थनाओं को सुनते हैं जो हमारे लिए उचित हैं। स्वामी विवेकानंद के अनुसार भगवान की पूजा किसी लालच में करना अपमानजनक है। तो आइए बिना किसी स्वार्थ के विनम्र होकर भगवान की प्रार्थना करते हैं। इसके बाद आप अपने स्कूल में जो भी प्रार्थना है आप प्रार्थना अपने स्कूल में करवा सकते हैं। इसके बाद आश्विन मास की नवरात्रि जिसमें दशहरा आता है, आज की प्रार्थना सभा का विषय भी श्री राम की परम कृपा प्राप्त करने हेतु रामनवमी लिया गया है। तो भगवान राम जैसे मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु का ध्यान करते हुए आज का सुविचार प्रस्तुत करने कक्षा आठवीं की छात्रा रोहिणी हमारे सामने प्रस्तुत हो रही है। आज का सुविचार है, बच्चा जैसे स्टेज पे आएगा, सुप्रभात। आज का सुविचार है, राम बसे है रामायण में, मन में न बसाए कोई, मर्यादा तो रोज टूटत है, लाज प्रभु की न रख पाए कोई। राम भजन तो रोज करत है, पर अर्थ न समझ पाए कोई, तृष्णा छुपी है हर बात में, निस्वार्थ भोजन न कर पाए कोई। धन्यवाद, आप सबका दिन मंगलकारी हो। तो बच्चा यहाँ से हट जाएगा सुविचार बोलकर। उसके बाद रामनवमी के दिन गोस्वामी तुलसीदास जी ने रामचरितमानस की रचना का आरंभ किया था। इस पर्व के साथ मां दुर्गा के नवरात्रों का समापन भी जुड़ा है। भगवान राम ने देवी दुर्गा की पूजा की थी तथा मां दुर्गा ने उन्हें शक्ति प्रदान की कि वे धर्म युद्ध में विजयी रहें। रामचरितमानस में अरण्य कांड में वर्णित है कि भगवान राम जब चित्रकूट से आगे की ओर बढ़े तो सद्दा पहाड़ मिला जो अस्थियों का था। तब श्री राम को मुनियों ने बताया कि राक्षस कई मुनियों को खा गए हैं और ये अस्थियां इन्हीं मुनियों की हैं। तब भगवान राम ने राक्षसों के विनाश की प्रतिज्ञा ली थी। आइए हम सब भी अपने देश के लिए प्रतिज्ञा लें कि इस देश पर कोई भी संकट आने से पहले हम वीर योद्धा की तरह अपनी मातृभूमि की रक्षा अपने प्राणों की रक्षा से पहले करें। तो इसके बाद आप राष्ट्र प्रतिज्ञा हिंदी में करवा सकते हैं।
राष्ट्र प्रतिज्ञा के बाद संपूर्ण देश में बाल्यावस्था से ही यदि एक एक व्यक्ति को श्री राम की मर्यादा का पाठ पढ़ाया जाए तो सोचिए कैसा समाज बनेगा। निसंदेह देश में कर्तव्य और परस्पर सम्मान की भावना का विकास होगा। ऐसा ही माहौल राम राज्य में था। आज राम राज्य से संबंधित कुछ तथ्य बताने हमारे सामने प्रस्तुत हो रहे हैं कक्षा सातवीं के छात्र परम, या कोई भी बच्चा जो भी आपने सिलेक्ट किया है। पहला तथ्य, नमस्कार, राम राज्य से संबंधित कुछ तथ्य इस प्रकार हैं। हिंदू संस्कृति में राम द्वारा किया गया आदर्श शासन राम राज्य के नाम से जाना जाता है। राम राज्य में सभी लोग निरोगी थे। राम राज्य में सभी लोग बुद्धिमान थे। राम राज्य में सभी हष्टपुष्ट एवं प्रसन्न थे। ऐसा संभव इसलिए था क्योंकि सभी अपने अपने कर्तव्यों का पालन ईमानदारी से करते थे। इसके बाद जब आपके स्कूल में राम नवमी से संबंधित कोई भी एक्टिविटी हो रही है तो आप भजन करवा सकते हैं, कोई गीत, कोई कविता, कोई कहानी, कुछ भी करवा सकते हैं। तो मैंने एक भजन के तौर पर यह anchoringscript तैयार की है। ये त्योहार सात्विकता की शुरुआत के लिए भी जाना जाता है। रामनवमी के पर्व पर कक्षा सातवीं के कुछ बच्चे प्रभु श्री राम का एक भजन प्रस्तुत करने जा रहे हैं। जोरदार तालियों से उनका उत्साह बढ़ाया जाए। तो आप कोई भी भजन बच्चों को म्यूजिक टीचर सिखा सकता है और पेश कर सकता है। और भजन जब वो सुना के चले गए उसके बाद आप बोल सकते हैं बहुत ही सुंदर भजन, अत्यंत मधुर भजन, इस प्रकार से। आगे मैंने आपको लिख कर दिया है। भगवान राम एक ऐसे उदाहरण हैं जिन्होंने प्रसन्नतापूर्वक समस्त सुखों को त्याग दिया। किसी देश में ऐसा सम्राट नहीं हुआ जिनका अनुसरण इतने वर्षों बाद भी किया जा सके। अखंड भारत की सीमाओं पर कहाँ और क्या घटित हो रहा है इसकी जानकारी लेकर हमारे सामने प्रस्तुत हुए हैं कक्षा आठवीं के छात्र। अब जो भी छात्र आपने प्रस्तुत किए हैं, जैसे कि मैं आपको पीछे बता रही थी, बहुत ही सुंदर भजन, तो जो छात्र समाचार प्रस्तुत करेगा वो पहले राष्ट्रीय समाचार प्रस्तुत करे, फिर अंतर्राष्ट्रीय, फिर खेल समाचार, मनोरंजन समाचार, या कोई लोकल समाचार, या आपके स्कूल से संबंधित कोई समाचार दे सकता है। इसके बाद हमारी अनुभूति हमारा ईश्वर ही है और आत्मा हमारा मंदिर। मधुर मुस्कान सद्भावना बढ़ाती है और मीठे बोल कटुता मिटाते हैं। आज मर्यादा पुरुषोत्तम राम जी के जन्म उत्सव से संबंधित कुछ बातें हमने जानी तथा कुछ नई चीजें भी सीखी।
तो जो चीज़ें आपने नई नई सीखी उनके लिए प्रभु श्री राम का नाम लेते हुए लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। ऐसा एंकरिंग में नहीं बोलना है, ऐसा मैं आपको बता रही हूँ। हमने जानी और कुछ नई चीज़ें भी सीखी। आज के मंच संचालन में आपने कितना ध्यान से सुना, इसका अनुमान एक क्विज प्रतियोगिता के जरिए यानी कि प्रश्नोत्तरी प्रतियोगिता के जरिए होगा। जी हाँ, आज के रामनवमी स्पेशल प्रार्थना सभा से संबंधित हम कुछ प्रश्न आपसे पूछेंगे जिनका उत्तर प्रार्थना सभा में उपस्थित कोई भी विद्यार्थी दे सकता है। तो आप अपने बच्चों से कोई भी प्रश्न पूछ सकते हैं। जैसे कि आपने पूछ लिया पहला क्वेश्चन, गायत्री मंत्र के लिए, गायत्री मंत्र में कितने अक्षर होते हैं, तो बच्चा बता सकता है चौबीस अक्षर होते हैं। श्लोक कितने होते हैं बच्चों को पता होना चाहिए, राइट। या फिर मैंने इस एंकरिंग में बताया था कि ये किस वेद का छत्तीसवें अध्याय का मंत्र है, तो बच्चा वो बता सकता है, राइट। इसके अलावा आप पूछ सकते हैं रामचरितमानस के किस कांड का वर्णन आज की असेंबली में या आज की प्रार्थना सभा में किया गया है। तो इसके अलावा आप राम जी की माता का नाम, पिता का नाम पूछ सकते हैं, बच्चों को अक्सर पता नहीं होता है। भरत की माता का नाम पूछ सकते हैं, ठीक है। इस तरह के प्रश्न बनाकर आप बच्चों से पूछ सकते हैं ताकि उन्होंने कितना ध्यान से सुना। राष्ट्रगान एक ऐसा गीत है जो किसी भी देश के इतिहास और परंपरा को दर्शाता है। राष्ट्रगान का सम्मान भी उतना ही जरूरी है जितना भारत माँ का। तो आइए हम सब सम्मानपूर्वक सावधान मुद्रा में खड़े होकर राष्ट्रगान का उच्चारण करें। तो इस प्रकार आप राष्ट्रगान उच्चारित कर सकते हैं और इसके बाद आप एंडिंग करने के लिए बोल सकते हैं, राम नाम की औषधि खरी नियत से खाए, राम नाम की औषधि खरी नियत से खाए, अंग रोग व्यापे नहीं महारोग मिट जाए। धन्यवाद। आप सब अपनी अपनी कक्षा की तरफ प्रस्थान कर सकते हैं। आप भी वीडियो को लाइक ज़रूर दीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर कोई क्वेरी रह जाती है कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबाइएगा अगर चैनल पर नए हैं तो। जल्दी मिलते हैं आपको नई anchoringscript के साथ। Till then good bye, happy Ramnavami.